नमस्कार मित्रों, ओम नमः शिवाय। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ जनवरी 2022 प्रदोष व्रत के बारे में संपूर्ण जानकारी। त्रयोदशी तिथि प्रारंभ और समाप्ति समय, व्रत किस दिन रखे, साथ ही प्रदोष व्रत के कुछ खास नियम, प्रदोष व्रत में क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, प्रदोष व्रत के मंत्र और कुछ उपाय। आइए जानें।
शनि प्रदोष व्रत रहेगा 15 जनवरी 2022 दिन शनिवार को। प्रदोष पूजा मुहूर्त रहेगा शाम पाँच बज के छियालीस मिनट से लेके आठ बज के अट्ठाईस मिनट। इसकी अवधि रहेगी दो घंटे बयालीस मिनट की। पौष शुक्ल त्रयोदशी प्रारंभ होगी 14 जनवरी 2022 को रात्रि दस बज के उन्नीस मिनट में, समाप्त होगी 16 जनवरी 2022 को मध्य रात्रि बारह बज के सत्तावन मिनट में। हिंदू कैलेंडर के अनुसार हर महीने के दोनों पक्षों में प्रदोष व्रत पड़ता है। पौष माह के पक्ष की त्रयोदशी तिथि शनिवार को पड़ रही है, इसलिए इस दिन को शनि प्रदोष व्रत कहा जाता है। प्रदोष व्रत के दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा अर्चना होती है। शनि प्रदोष व्रत को संतान प्राप्ति के लिए रखा जाता है। शनि प्रदोष व्रत के दिन भगवान शिव और शनि देव की पूजा करना अत्यंत फलदायी माना गया है। शनि देवता सभी को उनके कर्मों के हिसाब से फल देते हैं। जब किसी कुंडली में शनि दोष होता है तो उसके जीवन में कई तरह की परेशानियां होती है। ऐसे लोगों को शनि देव के प्रकोप से बचने के लिए भगवान शिव की पूजा अर्चना करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार शनि देव शिव भक्तों को परेशान नहीं करते। एक पौराणिक कथा के अनुसार शनिदेव एक बार भगवान शिव की घोर तपस्या की थी। तब भगवान शिव ने प्रसन्न होकर सभी ग्रहों का न्यायाधीश यानी दंडाधिकार नियुक्त किया था शनिदेव को।
प्रदोष व्रत लाभ व फल। मान्यता के अनुसार प्रदोष व्रत पुत्र प्राप्ति के लिए किया जाता है। ज्योतिष के अनुसार जिन लोगों को संतान नहीं होती उन्हें प्रदोष व्रत रखने की सलाह दी जाती। इस व्रत को रखने से घर में सुख समृद्धि आती। अगर आप विवाहित जीवन में समस्या चल रही है तो इस व्रत को रखने से आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाती। प्रदोष व्रत रखने और शिव पूजा करने से दाम्पत्य जीवन में आने वाली परेशानियां दूर होती हैं। वहीं जिन कन्याओं के विवाह में कोई दिक्कत आ रही है वह भी इससे दूर हो सकती। इसके साथ ही अशुभ ग्रहों की अशुभता भी दूर होती है। शनि और चंद्रमा की अशुभता को दूर करने में मदद मिलती है। शास्त्रों के अनुसार प्रदोष व्रत को रखने से दो गायों को दान देने के समान पुण्य फल प्राप्त होता है। प्रदोष व्रत को लेकर एक पौराणिक तथ्य सामने आया है कि एक दिन जब चारों ओर अधर्म की स्थिति होगी, अन्याय और अनाचार का अधिकार होगा, मनुष्य में स्वार्थ भाव अधिक होगी, व्यक्ति सत्कर्म करने के स्थान पर नीच कार्यों को अधिक करेगा, उस समय जो व्यक्ति त्रयोदशी का व्रत रख शिव आराधना करेगा उस पर शिव कृपा होगी।
इस व्रत को रखने वाला व्यक्ति जन्म जन्मांतर के फेरों से निकलकर मोक्ष मार्ग पर आगे बढ़ता है, उसे उत्तम लोक की प्राप्ति होती है। प्रदोष व्रत करने से भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त होती है। आपके घर में सुख समृद्धि आती है, जीवन की समस्याएं दूर होती है। इसी के साथ शनिदेव की कृपा भी प्राप्त होती है। शनिदेव की कृपा से जीवन में तरक्की प्राप्त होती है। आपकी नौकरी, व्यापार, आर्थिक स्थिति में उन्नति होती है। मान्यता है कि नियम पूर्वक प्रत्यक्ष प्रदोष व्रत करने से जातक के सभी कष्ट दूर होते हैं और इस जीवन के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। प्रदोष व्रत के नियम। प्रदोष के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें। शिव पूजा करने के बाद व्रत संकल्प ले। भगवान शिव की विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। ओम नमः शिवाय मंत्र बोलते हुए शिव जी को जल अर्पित करें। दोनों हाथ जोड़कर शिव जी का ध्यान करना चाहिए। प्रदोष के दिन कथा सुने और प्रदोष व्रत के दिन ब्रह्मचर्य का पालन करें। सूर्यास्त से एक घंटा पहले नहाकर भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए। प्रदोष व्रत के दिन क्या नहीं खाना चाहिए? प्रदोष काल में शिव जी की पूजा करने के बाद ही भोजन ग्रहण करें। ध्यान रखें, प्रदोष व्रत में लाल मिर्च, अन्न, चावल और सादा नमक नहीं खाई जाती। याद रखें, इस समय आपको कुछ भी नहीं खाना है, परंतु शारीरिक रूप से कमज़ोर व्यक्ति फलाहार ले सकता है। व्रत उपवास के समय फलाहार और खाने पीने की चीज़ें एक ही बार ग्रहण करें। बार बार मुंह जूठा कर व्रत भंग ना करें। व्रत में क्या खाना चाहिए? प्रदोष व्रत यूँ तो निर्जला रखा जाता है, इसलिए इस व्रत में फलाहार सेवन ही विशेष महत्व है। प्रदोष व्रत पूरे दिन रखा जाता है, इसलिए व्रत के नियमों का पालन जरूरी है। सुबह नित्य कर्म के बाद स्नान करके व्रत का संकल्प ले, फिर दूध का सेवन करें और पूरे दिन व्रत धारण करें। प्रदोष काल में उपवास में सिर्फ हरे मूंग का सेवन करना चाहिए, क्योंकि हरा मूंग पृथ्वी तत्व है और वे मंदाग्नि को शांत करते हैं। जिन राशियों पर शनि की ढैया व साढ़े साती चल रही है, उन राशि वालों को शनि प्रदोष व्रत के दिन कुछ खास उपाय करके शनि के अशुभ प्रभावों से मुक्ति मिल सकती है। शनि को मनाने के लिए शनि प्रदोष व्रत बहुत फलदायी है। यह व्रत करने वाले पर शनि देव की असीम कृपा होती है। उपाय जाने। शनि प्रदोष व्रत के दिन शनि यंत्र की स्थापना करें। इसके समक्ष सरसों के तेल का दीपक जलाएं और शनि यंत्र की विधि विधान से पूजा करें। शनि प्रदोष व्रत के दिन शाम को सूर्यास्त के पूर्व पीपल के पेड़ पर सरसों के तेल का दीपक जलाएं और पीपल के पेड़ के चारों तरफ नौ या ग्यारह बार परिक्रमा करें। शनि प्रदोष के दिन घर में शमी का पेड़ लगाने से शनि देव का दुष्प्रभाव कम होता है।
शनि त्रयोदशी के दिन शिवलिंग पर 11 फूल और 11 बेलपत्र अर्पित करें। ऐसा करने से लोगों की विवाह संबंधी समस्याएं दूर होती, इनके साथ ही शनि दोष से राहत मिलती है। शनि त्रयोदशी के दिन पीपल पेड़ पर नीले रंग का फूल चढ़ाएं। इसके बाद शनि मंत्र का जाप करते हुए इसकी जड़ में जल अर्पित करें। शनि प्रदोष के दिन भगवान शिव को भस्म व तिलाभिषेक करना लाभदायी होता है। शनि त्रयोदशी के दिन दशरथ कृत शनि स्रोत का पाठ करने से जीवन में आ रही परेशानियां और शनि के अशुभ प्रभाव से मिलने वाले बुरे फलों में कमी आती है। व्रत करने वाले को यह पाठ कम से कम ग्यारह बार अवश्य करना चाहिए। शनि त्रयोदशी के दिन शनि चालीसा, शनिश्चर राज शिव चालीसा का पाठ तथा आरती भी करनी चाहिए। शनि त्रयोदशी के दिन शिव जी की पूजा के साथ शनि देव की पूजा करनी चाहिए। इस दिन पीपल के पेड़ को जल अर्पित करनी चाहिए। तत्पश्चात सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए। आखिर में शिव चालीसा व दशरथ कृत शनि स्रोत का पाठ करना चाहिए। शनि देव के मंत्र ओम सन शनिचराय का 108 बार जाप करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से शनि देव परेशान नहीं करते। धन के लेकर परेशान लोगों को पीपल के पेड़ पर नीले रंग के फूल चढ़ाने की सलाह दी जाती है। साथ ही पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाएं और शनि के मंत्र की एक माला जाप करें। ऐसा करने से आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। प्रदोष व्रत के दिन इन शिव मंत्रों का पाठ अवश्य करें। भवाय भवनाशाय महादेवाय धीमते रुद्राय नीलकंठाय सर्वाय शशिमौलिने उग्रायोग्रार्धनाशाय भीमाय भयहारिणे ईशानाय नमस्तुभ्यं पशूनां पतये नमः। ओम नमः शंभाय च मनोभवाय च नमः च शंकराय च मयस्कराय च शिवाय च शिवतराय च। संतान प्राप्ति और जल्द विवाह की मनोकामना रखने वाले जातकों को शनि प्रदोष व्रत के दिन यह खास उपाय करें। शनि त्रयोदशी के दिन शिवलिंग पर 11 फूल, 11 बेल पर पत्र अर्पित करने की सलाह देते ऐसा कहते हैं, ऐसा करने से शनि देव से राहत मिलती है। शनि त्रयोदशी के दिन तेल में अपना चेहरा देखकर उस तेल का दान करें। ऐसा करने से शनि देव का आशीर्वाद ही प्राप्त नहीं बल्कि शनि दोष से मुक्ति भी मिलती है। शनि प्रदोष के दिन काले कुत्ते को तेल से चुपड़ी हुई रोटी।